असलाम लेकूम, वेलकम टू लाइमली कुकिंग, आज हम बनाएंगे बटर चिकन, बटर चिकन बिलकुल वैसे ही जैसे के रस्टोनर्स में बनता है, आप ही लोगों की रिक्वेस्ट पर आप लोगों के लिए आज मैं बटर चिकन की रेसिपी लेकर आई हूँ, बहुत ही रि को मेरिनेट करेंगे, इसके लिए दही चाहिए हमें, आधा कब भर के, अद्रक और लहसन का पेस्ट हमें चाहिए, एक टेबल स्पून, यनि कि एक खाने का चमच, लेमन जूस हमें चाहिए, आधा, यनि कि एक बड़ा लेमन मैंने लिया है, जिसका आधा करके मैंने इसमें शामिल कर लिया है, तकरीबन वन टेबल स्पून बनेगा, नमक हजब जाइका हम अट करेंगे, मैं यहाँ पे वन एंडा हाफ टी स्पून इसमेट करी हूँ, सुर्ख मिर्च का पाउडर, मैं यहाँ पे डेर काने का चमच यूस करी हूँ, अगर आपको कम मिर्चे पसंद ह तो आप कम भी कर सकती हैं, भुना हुआ और कुटा हुआ जीरा है, यह तकरीबन हम इसमें डालेंगे, डेट चाय का चमच, यह फूट कलर है, यह मैं इसमें चुटके बर शामिल करी हूँ, इसे तंदूरी कलर देने के लिए, औरेंज कलर का फूट कलर है, पिगला हुआ मक मिक्स करेंगे, मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें चिकन अट करेंगे हैं, मैं यहाँ पे बॉनलेस चिकन ले रही हूँ, तकरीबन एक केजी जिसके मैंने इस तरह करके बड़े बड़े पीसिस कर लिए हैं, अगर आप चाहें तो आप हड़ियों वाला भी ले सकती हैं, बस आप इसके अपने पसंद के हिसाब से चोटे या बड़े पीसिस कर लें, मैं यहाँ पे थोड़े से बड़े इसलिए ले रही हूँ, क्योंकि मैं इसे ग्रिल कर लेने के बाद बीच में से कट करूंगी, अगर आप चाहें तो आप इसे तंदूर में भी बना सकती हैं, इसक अच्छा होगा, था इसके पीसिस जो है वो बहुत ही जूसी बनेंगे इसमें, चिकन को हमने मसाले से अच्छे से कोट कर लिया है, अब हम इसे मेरिनेशन के लिए छोड़ देंगे, कम से कम दो घंटे और ज्यादा से ज्यादा आप जितना इसे छोड़ सकती हैं, तो आप इसे मेरिनेशन के लिए छोड़ दें, और इसके बाद हम इसे ग्रिल करेंगे, ग्रिल करने के लिए हम आप इसे तंदूर में भी बना सकती हैं, मैं यहाँ पे इसे ओवन में ग्रिल करूँगी, एक ओवन का रेक लेंगे और इसमें हम चिकन के पीसिस एड़ करेंगे, फॉ इसे 22-25 मिनट्स के लिए बेक करेंगे इसके ओपर थोड़ा सा मैं यहां पर आयल डाल रही हूँ चाहें तो आप घी भी एड़ कर सकती हैं दूसरा तरीका यह है कि सिंपली आप इस तरह करके कोई कड़ाई ले ले या फिर कोई नॉन स्टिक फ्राइंग पैन ले ले थोड़ साथ आएंग बिवास उसमें ऐल गरम करें वण टेबल स्पून तक हम इसमें ऐल यागी गरम करेंगे और इसमें चिकन के पेड़ कर इसे अच्छे से फॉराई कर लेंगे दही का पानी खुशक होना चाहिए जो सारा मसाला है वह इसके उपर अच्छे से कोट होना चाहिए धकर हम इसे कुक करेंगे और जब तक कि ये सारा मसाला जजब ना कर ले इसके उपर अच्छे से लगना जाए तब तक हम इसे कुक करेंगे और इसके बाद हम इसे डिशॉट करके निकाल लेंगे इसी कड़ाई में यहाँ पर मक्छन अट कर रही हूँ दो खाने के चमच हम मक्छन डाल के गरम करेंगे एक तेज़ पता हम इसमें डालेंगे एक छोटा टुकड़ा हम दाचीनी का डालेंगे यह आप देख सकती है एक किलो चिकन के लिए मैं इसमें एक छोटा सा टुकड़ा डाल रही हूँ कलफ्स यहनिके लॉंगे हम इसमें डालेंगे 2-3 अदद कार्डमम यनि के हरी लाइची हम इसमें डालेंगे दो से तीन अदद ये बीच में से मैंने इसे तोड़ लिया है प्याज हम इसमें शामिल करेंगे दो अदद बड़े साइस की प्याज हम इसमें शामिल करेंगे इस तरह करके रफली आपने से स्लाइस कर लेना है और इसके बाद हम इसे कुक करेंगे दो से ती मिनट ही हमने इसे कुक कर लेना है ताकि हलका सा इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाए अब हम इसमें शामिल करेंगे दो से तीन अदद लेसन के जवे टमाटर हम इसमें शामिल करेंगे चार अदद ये इस तरह करके मैंने रफली से स्लाइस कर लिया है चार अदद बड़े साइस के टमाटर में इसमें यूज़ करूंगी अगर आपके मीडियम है या चोटे हैं तो आप छे अदद भी इसमें शामिल कर सकती है ये काजू हैं जिसे मैंने भिगो के रखा हुआ था इसे हम शामिल करेंगे वन टेबल स्पून अगर आप चाहें तो आप टू टेबल स्पून भी एड़ कर सकती हैं अच्छे से हम फ्राइ करेंगे और इसे ढखकर हम तकरीबन पांच मिंट के लिए कुख करेंगे पांच मिंट हो चुके हैं अब हम इसमें पानी शामिल करेंगे आधा गलास मैं यहाँ पे इसमें पानी शामिल करेंगे और अब हम इसे ढखकर तब तक पकाएंगे जब तक के टमाटर और प्याज अच्छे से नर्म ना हो जाएं यह आप देख सकती हैं टमाटर और प्याज वो हम इसमें से हटा देंगे और इसे अच्छे से ठंडा करके इसे हम ग्राइंड कर लेंगे अगर ग्राइंडर में ये ग्राइंड सही तरह से ना हो रहा हो तो आप थोड़ा सा पानी भी इसमें एड़ कर सकती है गरम पानी इसमें थोड़ा सा एड़ करके, आप इसे ग्राइंड कर लें, पेस्ट बना लें, और जो पेस्ट है अब हम इसे चलनी में से छानेंगे, अगर आप चाहें तो आप डारेक्ट भी कड़ाई में डाल सकती हैं, लेकिन यह है कि से एक स्मूध सी ग्रेवी बनेगी, अगर हम इसे च्छान के शामिल करेंगे, तो ग्रेवी बहुत स्मूद बनेगी, छुल हम रैने ऑन कर दिया है, अब हम इसमे नमख डालेंगे हस्विजाएका मैं यहां पे तक्रीबन इसमें, वन आँ पूदाउट टी स्पून नमख शामिल करें भूआ हूँ चीनी हम इसमें शामिल करेंगे एक चाय का चमच यह आप देख सकती हैं ज्यादा भरा हुआ नई है चमच थोड़ी से हम इसमें शामिल करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर इसमें हमने सिंपल लाल मिर्च एड़ नहीं करना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर हम इसमें एड़ करेंगे वन टेबल स्पून एक खाने के चमच कश्मीरी लाल मिर्च शामिल कर लेने के बाद हमेंसे 2-3 मेंट के लिए कोक करेंगे ये देखें चिकन हमारा अच्छे से ग्रिल हो गया है इसके ओपर ये आप देख सकती है कि तंदूरी जो हमारा चिकन जिस तरह के बनता है वैसे कि हमने तंदूरी चिकन बना लिया है अब मैं इसे बीच में से कट करूँगी क्योंकि जो पीसिस थे वो बड़े वाले थे चिकन को बीच में से हमने कट कर लिया है यहाँ पे ग्रिवी हमारी कोक हो रही है इसमें हम हरी मेल्चे शामिल करेंगे दो से तीन अदद बीच में से स्लाइस करके मैंने इसमें शामिल कर लिया है अब हम इसमें अपनी चिकन कटी भी शामिल करेंगे चिकन के अपने मर्जी के साब से आप पीसिस कर सकती है इसमें हम शामिल करेंगे और अच्छे से हम इसे कुक करेंगे ढगकर हम इसे पांच मेंट के लिए लौँच पर पकाएंगे ताकि जो चिकन है उसमें इसका मसाला जो है वो भी ठिक हो जाए और चिकन में अच्छे से इसका फ्लेवर आ जाए अब हम इसमें मक्षन एट करेंगे अच्छे से हम इसे 2-3 मिनट फ्राइ करेंगे और इसके बाद हम इसमें क्रीम एट करेंगे मैं यहाँ पर इसमें कुकिंग क्रीम एट करेंगे हूँ लेकिन कुकिंग क्रीम हर जगा अवैलिबल नहीं होता तो आप सिंपली फ्रेश क्रीम जो पैकेट में मिलता है ट्राट्रापेक वाला, आप वो इसमें डाल सकती है, आधा कब हमिसमें फ्रेश क्रीम एट करिंगे, गरम मसाला मैं यहाँ पर एक काणे का चमच में इसमें अट करें हूँ, याद रखें कि गरम मसाला है, यह ताजा मेरा पिसा हुआ है, इससे बहुत ही डिलिशेस, बहुत ह कोशिश करें कि आप ताजा पिसा हुआ गरा मसाला होममेड ही यूज़ करें ये कसूरी मेथी हैं जिसे हम हलका सा क्रश करके इस तरह चान कर इसमें शामिल करेंगे दो छोटे चाय के चमच हम इसमें कसूरी मेथी आइट करेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे दो से ती मेर्ट क सा उपर लाने के लिए मैं इसे ढखके पांच मिंट के लिए कुक करूंगी लौांच पर और यह आप देख सकती है कि इसका जो मखन है वो उपर इस तरह करके आ गया है और यह हमारा डिलिशियस बटर चिकन त्यार है बहुत ही रिच बहुत ही क्रीमी यह बनेगा आप इसे ज़रूर ट्राइ कीजिये अब हम इसे डिश आउट करेंगे सर्विंग डिश में निकाल लेने के बाद आप अपने टेस्ट के साब से इसकी गार्निश कर सकते हैं मैं यहाँ पे से थोड़ी सी फ्रेश क्रीम के साथ, थोड़ी से धनी पत्ते के साथ और साथी स्की ओपर छोड़ा सा मैने मकरड डाला हुआ है, इसके साथ मैंने इसे गार्निश कर लिया है उमेद है आपको मेरी ये रेसिपी जरूर पसंद आएगी अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा थैंक यू फॉर वाचिंग अल्ला हाफिज